हे एवरीवन, मैं Vartika स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। तो ये रिमझिम क्लास फोर्थ जो हिंदी की बुक है, rimjhim class 4 ncert, उसकी मैं summary बताऊंगी। और इससे पहले मैंने सेकंड और थर्ड की summary बता दी है, क्योंकि kvs में यहाँ से क्वेश्चन आंसर आ रहे हैं, इसके लिए आपको स्टोरी पता होना ज़रूरी है और स्टोरी पढ़ने के लिए आपको टाइम चाहिए, जो कि टाइम की है कमी। तो मैं summary आपको बता दूँगी, आपको बस सुनना है और रोज़ एक बार सुन लेंगे अगर सेकेंड थर्ड फोर्थ, तो उससे ये रहेगा कि आपको स्टोरी माइंड में रहेगी और आप आंसर ढूंढ सकते हैं। ठीक है, तो पहला चैप्टर है हमारा जैसा सवाल वैसा जवाब। ठीक है, तो इस, इस स्टो-, इसमें स्टोरी क्या है, अकबर और बीरबल की स्टोरी है, जिसमें अकबर होते हैं और बीरबल होते हैं। उनके दरबार में एक और होते हैं जिनका नाम होता है ख्वाजा सरा। ठीक है, ख्वाजा सरा। बस तीन पात्र हैं, पात्र से भी याद कर सकते हैं क्योंकि क्वेश्चन ऐसे भी पूछा गया है कि कौन से, उस शीर्षक का नाम बताइए जिसमें अकबर, बीरबल और ख्वाजा सरा हैं। तो जैसा सवाल वैसा जवाब उस शीर्षक का नाम है, उस कहानी का नाम है। अब इसमें होता क्या है, ख्वाजा सरा अपने आप को बहुत बुद्धिमान समझते हैं और वो हमेशा बीरबल को नीचा दिखाना चाहते हैं। तो एक दिन वो क्या कहते हैं, अकबर से कहते हैं कि ये फालतू का अकलमंद बनते रहते हैं बीरबल, हैं वह कुछ नहीं, आप मे-, आप मेरे क्वेश्चन का अगर ये आंसर दे देंगे तो मैं मान जाऊंगा कि बुद्धिमान है। मतलब ये अकबर को भड़काने की कोशिश करते हैं। अकबर भी कहते हैं ठीक है भैया आप पूछ लो, आपको जो क्वेश्चन पूछना है। तो बीरबल से पहला को सवाल करते हैं कि बताओ धरती का केंद्र कहाँ है। बस सवाल देखिएगा, सवाल था कि संसार का केंद्र कहाँ है। अब बीरबल भी बढ़िया से जवाब देते हैं, अपनी छड़ी उठाते हैं और एक जगह पे ऐसे रख देते हैं, कहते हैं यही केंद्र है और यकीन ना हो तो यहाँ से नाप करके देख लो। ख्वाजा सरा से कहते हैं। ऑब्वियसली कोई इतना नापेगा नहीं, फीते से पूरी दुनिया नापने वाला, तो मेरी बात गलत हुई तो आप जो सज़ा देंगे हम मान लेंगे। दूसरा क्वेश्चन ये था, उन्होंने अकबर से कहा कि आकाश में कितने तारे हैं। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन क्या था, आकाश में कितने तारे हैं। अब बीरबल का कहते हैं, बीरबल एक भेड़ को मंगवा के कहते हैं कि इस भेड़ के शरीर पे जितने बाल हैं उतने ही आसमान में तारे हैं। ऑब्वियसली भेड़ के शरीर पे बाल कौन गिनेगा दी, इसीलिए इस सवाल से भी वो बच गए। अब थर्ड सवाल ये था कि संसार की आबादी कितनी है। ठीक है, संसार की आबादी कितनी है। तो बीरबल ने कहा जापाना, संसार की आबादी पल पल घटती बढ़ती रहती है क्योंकि लोग मरते जीते हैं। आप एक काम करो, आप सभी लोगों को एक जगह इकट्ठा कर लो तो उनकी संख्या ठीक ठीक बताई जा सकती है। अब इतना, क्योंकि ऑब्वियसली एक जगह सारे पूरे संसार के लोगों को एक जगह इकट्ठा नहीं किया जा सकता ना, इसीलिए ख्वाजा सरा क्या होते हैं कि उसके जवाब से संतुष्ट नहीं होते, कहते हैं कैसे जवाब दे रहे हो। तो बीरबल कहते हैं जैसे आपके सवाल हैं। तो इसी का नाम है, इसीलिए इसका नाम है शीर्षक कि जैसा सवाल वैसा जवाब। I hope आपको समझ में आई होगी स्टोरी, अच्छी सी है। अब ये स्टोरी है, इस स्टोरी का नाम है किरमिच की गेंद। ये स्टोरी इतनी भी इंपॉर्टेंट नहीं है, अब आपको रफली ये स्टोरी पता होनी चाहिए कि इसमें है क्या। तो इसमें होता है एक दिनेश नाम का लड़का होता है जो कि घर पे बैठा होता है, अचानक उसको आवाज़ आती है कि कुछ गिरा है और वो समझ गया कि बॉल गिरी है, गिरी है। तो दिनेश की माँ कहती है बाहर मत जाना, धूप बहुत हो रही है और मतलब लू वगैरह चल रही, जून का महीना था। जैसे हम लोगों के घर में भी यही होता है ना कि बाहर मत खेलना, बचपन में हम लोग को बहुत डांट पड़ती थी, तो वैसे उसको भी कहा गया। लेकिन वो जाता है और अपना क्यारियों में सब जगह ढूंढ के लाता है, फाइनली उसको ये बॉल मिल जाती है।
ये बॉल जो थी किरमिच की बॉल थी। अब ये होता क्या है, इसको ये लगता है कि ये बॉल कहाँ से आई है, सब जगह देख लेता है, सामने वाली बिल्डिंग में कोई खेल नहीं रहा है बच्चा, वहाँ से तो नहीं आई है, या इधर भी कोई नहीं, सड़क पे भी कोई नहीं था तो वहाँ से नहीं आई है। फिर फाइनली ये यही सोचता है कि लॉ मैं पूछ लेता हूँ, यही अच्छी चीज़ होगी कि जिसकी भी है उसको मिल जाए, वो ज़्यादा अच्छा है। तो ये क्या करता है, इन लोगों का ग्रुप बना होता है, इनकी बिल्डिंग में एक बच्चों का ग्रुप होता है, वहाँ ग्रुप में ये सबसे पूछता है कि किसकी है, तो सब बच्चे बच्चे तो बच्चे, तो वो यही कहते हैं ये मेरी है क्योंकि इस पर ये निशान बना हुआ है, ये मार्क बना हुआ है, इसलिए मेरी है। तो फिर वो कहते हैं यार हर गेंद पे ऐसे निशान होते हैं तो तुम्हारी कैसे हुई। फिर कहता है, एक कहता है कि पाँच पाँच महीने पहले मेरी गुम हुई थी, तो पाँच महीने पहले गुम हुई तो आज अचानक कैसे मिली, ऐसे करके। अब एक लड़का जो होता है ना वो बहुत, अब लड़कों के बस नाम याद कर लीजिएगा, सुधीर, अनिल, अरविंद और दीपक, ठीक है, इस तरीके से नाम। तो इन सब में बहुत बहस होने लगती है, लड़ाई वड़ाई होती है। और आखिरी में जो दी, जो दिनेश होता है जो कि मेन स्टोरी का लीड है, वो कहता है कि ऐसा है बाद में देखा जाएगा, जिसकी जो भी है, एक काम करते हैं हम लोग खेल लेते हैं। पहले खेल रहे होते हैं, वो तीन चार बार ही खेल खेलते हैं कि अचानक वो बॉल उठ के कहाँ चली जाती है, एक स्कूटर के, स्कूटर में देखिए यहाँ गिर गई है, तो स्कूटर में जाके गिर जाती है, स्कूटर वाले को पता भी नहीं चलता, वो स्कूटर चल रहा होता है तो लेके चला जाता है और ये लोग चिल्लाते रह जाते हैं। तो इसी तरीके से मतलब ये स्टोरी ख़त्म हो जाती है। आपको बस स्टोरी के पात्र के नाम याद होने चाहिए, दीपक है, अरविंद, सुधीर और एक और है दिनेश। दिनेश तो मेन लीड रोल में, ठीक है। ये हो गया आपका चैप्टर ख़त्म, ठीक है। ऐसे जल्दी जल्दी करेंगे तो हो जाएगा। चैप्टर का नाम इंपॉर्टेंट है, किरमिच की गेंद। अब ये स्टोरी ना बहुत फ़नी सी लगी मुझे, दोस्त की पोशाक। इसमें क्या है, एक नसरुद्दीन होते हैं, वो अपने पुराने दोस्त जमाल साहब से बहुत दिन के बाद मिले होते हैं। तो ये कहते हैं कि चलो मोहल्ले में घूम के आते हैं। जमाल साहब कहते हैं, जो जमाल साहब कहते हैं यार मेरे पास कुछ पहनने को है नहीं नया और मैं ऐसे नहीं जाऊँगी, मेरे पास कोई पोशाक नहीं पहनने को। तो ये अपनी अचकन दे देते हैं, I think अचकन ही बोलते हैं, कमीज को ये लोग शायद जो ऊपर पहना जाता है उसको अचकन बोलते हैं। तो वो नसरुद्दीन नसरुद्दीन अपनी अचकन इनको दे देते हैं। अब ये पहले अपने दोस्त के घर जाते हैं, जो पड़ोसी होते हैं वहाँ जाते हैं, तो कहते हैं कि ये मतलब कैसे, एक मिनट, वो कहते हैं कि जब मिलवाते हैं पड़ोसी से तो कहते हैं ये मेरे ख़ास दोस्त हैं जमाल साहब, आज कई सालों बाद इनसे मुलाकात हुई, वैसे तो अचकन इन्होंने जो पहन रखी है वो मेरी है। मतलब नसरुद्दीन इंट्रोडक्शन में ये कह देते हैं कि जो अचकन पहन रखी है वो मेरी है। अब जमाल साहब बहुत गुस्सा आ जाते हैं कि कैसी तुम्हारी अकल है, बताओ पड़ोसी से कोई ऐसे कहता है कि ये जो कपड़े पहन रखे हैं वो मेरे हैं। तो क्या मतलब वो नसरुद्दीन समझ जाते हैं, तो दूसरे पड़ोसी से मिलवाते हैं। <laughs> तो अब की बार क्या कहते हैं, कहते हैं कि जमाल साहब मेरे पुराने दोस्त हैं, उन्होंने जो अचकन पहनी है वो इनकी अपनी है। <laughs> मतलब कहना ज़रूर है अचकन के बारे में। तो इस बार भी जमाल साहब गुस्सा आते हैं कि झूठ बोलने की क्या ज़रूरत थी, तुम्हें कुछ कहना ही नहीं चाहिए था। तो फिर थर्ड टाइम जब ये किसी पड़ोसी से मिलवाते हैं ना, तो अब अब की बारी कहते हैं कि मैं आपका परिचय अपने पुराने दोस्त से करवाता हूँ, ये जमाल साहब हैं, इन्होंने जो अचकन पहनी है इसके बारे में मैं चुप ही रहूँ तो अच्छा है। <laughs> मतलब उनको अचकन के बारे में कुछ ना कुछ बोलना ही था और फाइनली तीनों बार उन्होंने बोला। तो बस पात्र के नाम अगेन याद रखने हैं, नसरुद्दीन और जमाल साहब, ठीक है। और उसका नाम, चैप्टर का नाम तो बहुत इंपॉर्टेंट है, दोस्त की पोशाक। अब नेक्स्ट चैप्टर है दान का हिसाब, मतलब जो दान दिया जाता है उसका हिसाब। तो इसमें स्टोरी ये होती है कि एक राजा होता है, वो बहुत मतलब बहुत कीचड़, इसे क्या बोलते हैं, कंजूस टाइप में होता है, जो कि अनामी लोगों के ऊपर तो बहुत खर्च करता है, अपने ऊपर पैसे बहुत खर्च करता है, लेकिन जहाँ दान देने की बात आती है वो कुछ भी खर्च नहीं करता। उसके देश में अकाल पड़ गया। अब वहाँ के लोग भूख से मरने लगे तो इसके पास आए कि प्लीज़ हेल्प कर दीजिए, ऐसा कुछ कि राजा साहब आप नहीं करेंगे तो कौन करेगा। कहते क्या है कि मेरा राजभंडार ख़त्म हो जाएगा, तुम्हारी हेल्प करेंगे। उन्होंने कितना मांगा था रुपये, याद रखिएगा, जब लोग आए थे लोगों ने दस हज़ार रुपये की मांग की थी। तो कह रहे हैं यार थोड़ा बहुत होता तो हम दे देते हैं, ये दस हज़ार कौन माँगता है, तो ये मना कर देते हैं साफ साफ। इनके जो मंत्रीगण होते हैं वो भी थोड़े निराश हो जाते हैं कि बताओ राजा को हेल्प कर देनी चाहिए, लोग मर रहे हैं, ऐसा कुछ, ठीक है। लेकिन ये मानते नहीं हैं लोग जो है फिर भी मतलब इतना कहते रहते हैं, लेकिन वो देता नहीं है कुछ भी। फिर फाइनली इनके यहाँ, मतलब इसमें स्टोरी बस इतनी है और अदरवाइज़ बहुत एक एक लाइन पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इनके यहाँ एक संन्यासी आते हैं, बहुत दिमागी होते हैं। इन्होंने कहा कि हमको मतलब दान चाहिए थोड़ा बहुत, तो कहते हैं कि ठीक है आप पहले मांगिए उसके बाद मैं बताऊंगा कि अब मैं दे सकता हूँ या नहीं दे सकता हूँ। तो उन्होंने कहा ठीक है, आ, हम पहले दिन जो लेंगे अगले दिन उसका डबल लेंगे, अगले दिन उसका डबल लेंगे, अगले दिन उसका डबल लेंगे, ऐसे करके मतलब बीस दिनों तक मैं आपका आपसे कुछ ना कुछ रुपए लूँगा और और बीस दिनों तक बस लेना है मुझे, ज़्यादा नहीं चाहिए, मैं क्या करूँगा संन्यासी हूँ लोभी बन करके। तो राजा फिर भी अकल लगाता है, राजा कहता है वो तो डिपेंड करता है कि आप पहले दिन कितना मांगते हो, ठीक है। तो वो कहते हैं पहले दिन मैं एक रुपये लूँगा। अब राजा हिसाब तो लंबा लगा नहीं पाए, तो उस वक्त राजा मान जाते हैं। लेकिन कुछ ही दिन बीते होते हैं कि वहाँ का जो भंडारी होता है, जो राज भंडारी देखता है, वो कहता है कि यार इतने रुपए खर्च हो गए, मतलब लाखों में रुपए खर्च हो चुके थे। ये जा कर के आगे मंत्री को बताते हैं, मंत्री पूरा हिसाब करते हैं, फाइनली ये राजा को बताया जाता है और राजा के होश उड़ जाते हैं। कहते हैं कि बताओ इतना रुपये चला गया। अभी कितना रुपये आपको भी छोटा सा लग रहा होगा, लेकिन जो मैथ्स के स्टूडेंट हैं उनको पता है ये डेटा बड़ा है, ठीक है। तो ये देखिए इतना रुपये, पहले दिन अगर एक रुपये है तो अगले दिन दो, फिर चार, फिर आठ, सोलह, ऐसे करके, और फाइनली जब बीस दिन तक आएंगे तो बीस दिन तक आ जाएगा पाँच लाख चौबीस हज़ार दो सौ अट्ठासी रुपये। अगर टोटल करेंगे तो दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर रुपये हो गए, जो कि उनका राज भंडार पूरा ख़त्म हो रहा था। इसीलिए जाते हैं सन्यासी के पास, कहते हैं कि राजा जी, वो सन्यासी कुछ ये आप बताइए, अपना वचन वापस ले लीजिए और मैं इतना, इससे तो मेरा राज भंडार पूरा ख़त्म हो जाएगा। तो सन्यासी कहते हैं ठीक है हाँ मैं वापस ले लूँगा, लेकिन मुझे पचास हज़ार रुपये चाहिए। तो कहते हैं कि अकाल जो पड़ रहा है उनके लिए ही चाहिए, मुझे अपने लिए नहीं चाहिए। तो कहते हैं कि लोग तो दस हज़ार में काम चला रहे थे, आप पचास हज़ार क्यों मांग रहे हैं? तो कह रहे हैं मैं पचास हज़ार से कम बिल्कुल भी नहीं लूँगा, आपको पचास हज़ार देना है तो दो, वरना मैं अपना जो वचन चल रहा था उसको आपको निभाना पड़ेगा। तो फाइनली ये मान जाते हैं और पचास हज़ार रुपये दे देते हैं और लोग राजा को कर्ण जैसे दानी कहने लगते हैं, जो कि है भी नहीं, लेकिन मजबूरी में वो बन ही गए दानी। तो ये है चैप्टर का नाम, इंपॉर्टेंट है अगेन, दान का हिसाब, ठीक है। अब नेक्स्ट चैप्टर है हमारा स्वतंत्रता की ओर, ठीक है। तो इसमें स्वतंत्रता की ओर में क्या होता है, एक धनी नाम का लड़का होता है जो कि नौ साल का होता है। अब ये वहाँ पे रहते हैं, गांधी जी के साबरमती आश्रम में रहते हैं, इनकी पूरी फैमिली आसपास में सब रहते होते हैं। और इसकी जो बकरी होती है उसका नाम होता है बिन्नी है, बिन्नी की देखभाल करता है। अब ये कहता है कि ये लोग योजना कुछ बना रहे हैं, मतलब गांधी जी और सब लोग मिल करके योजना बना रहे हैं और मुझे बुद्धू समझते हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि कुछ पता ही नहीं है। तो ये मतलब पीछे पड़ जाते हैं, अपने घर में मम्मी से पूछता है कि मम्मी कौन सी योजना चल रही है, इन लोगों की मीटिंग इतनी क्यों हो रही है, यही सब होता है इसमें। फिर फाइनली एक बिंदा नाम का व्यक्ति होता है जो कि मतलब पात्र के नाम मैं मेन मेन याद करा देती हूँ, तो जिसे ये रहेगा कि अगर ऐसे कोई पात्र आते हैं तो आप बस चैप्टर के नाम पे आ जाइएगा, स्वतंत्रता की ओर, ठीक है। तो बिंदा नाम का व्यक्ति जो खास वहाँ काम कर रहा होता है, अरे क्या बोलते हैं, खेत में, तो उनसे पूछता है कि क्या चल रहा है, तो उन्होंने बताया कि नमक सत्याग्रह होने वाला है जिसमें नमक कर को नमक बनाया जाएगा। तो ये कहते हैं नमक क्यों बनाया जाएगा, तो आपको तो स्टोरी पता है नमक क्यों, मतलब वही स्वतंत्रता के लिए, और कर लगा हुआ है, तो इसको गुस्सा आता है कि बताओ नमक पे भी कर लगा रखा है अंग्रेजों ने, और इतना दूर जाएंगे, एक महीने जाएंगे तो चिंता करने लगता है कि गांधी जी इतना एक महीने जाएंगे, इतना एक महीने इतना लंबा पैदल यात्रा करेंगे, थक जाएंगे, तो फिर मुझे भी चलना है, ऐसे जिद कर देता है। तो अपने पापा से कहता है कि मुझे भी चलना है, इनके पापा मना कर देते हैं कि देखो बहुत जो जिनको भी जाना है उनको गांधी जी ने स्वयं चुना है, मतलब इन लोगों को स्वयं चुना है और तुम अभी छोटे हो तो तुम नहीं जा सकते हो। फिर फिर भी ये कहता है कि मैं गांधी जी से पूछूंगा। तो सुबह सुबह गांधी जी के पीछे लग जाते हैं। फिर गांधी जी इनको देखते हैं, कहते हैं कि बेटा तुम मेरे पीछे क्यों लगे हुए हो, तो ये बताता है कि मुझे आपके साथ जाना है। आ, तो कहते हैं कि आप बहुत, गांधी जी कहते हैं कि ये बस लास्ट पेज का इम्पोर्टेंट है कि गांधी जी कहते हैं कि अभी तुम बहुत छोटे हो और जब बड़े हो जाना तब ऐसे ही कुछ काम करना, अदरवाइज़ अभी नहीं। तो कहते हैं कि मतलब गांधी जी जब मना करते हैं तो ये कहता है कि आप भी तो इतनी एज हो चुकी है, आप भी तो थक जाएंगे। और क्योंकि ये कह चुका होता है कि आप बिन्नी को इंट्रोड्यूस करते हुए कहता है कि जो दूध आप पीते हैं रोज़ सुबह वो मेरी बिन्नी का ही है, मतलब उस बकरी का ही है। तो ये फिर गांधी जी बड़े अच्छे से तरकीब निकालते हैं। गांधी जी कहते हैं कि अच्छा ठीक है, आ, लेकिन तुम एक बात बताओ, अगर तुम चलोगे तो बिन्नी का ख्याल कौन रखेगा, बिन्नी को खाना कौन खिलाएगा, और मैं जब आऊँगा तो मैं तो कमज़ोर हो चुका हूँगा, तो मुझे भी तो दूध चाहिए होगा, तो फिर अगर बिन्नी को नहीं बिन्नी ढंग से नहीं खाएगी तो दूध कैसे मिलेगा। तो फिर धनी मान जाता है और धनी कहता है कि ठीक है मैं यहीं आपका इंतज़ार करूँगा। तो स्टोरी में पात्र याद रखिएगा, धनी, बिन्नी, बिन्नी तो बकरी है और गांधी जी तो है ही हैं, फिर बिंदा भी हैं और माता पिता।
नेक्स्ट चैप्टर है सुनीता की पहिया कुर्सी। तो असल में सुनीता नाम की एक लड़की होती है जो कि मतलब पैरों से नहीं चल सकती है, तो वो पहिया कुर्सी पे चलती है, ठीक है। तो ये सुबह उठती है तो उसको बहुत आ, सोचती है कि मुझे क्या क्या करना है। फिर इसे याद आता है कि आज ये पहली बार बाज़ार जाएगी और सामान लेने के लिए। तो इसकी ये अपना नहा धो करके तैयार होती है, इसकी माँ नाश्ता देती है। तो कहती है, इनकी माँ कहती भी हैं कि तुम अकेले चली जाओगी, तो कहती है हाँ बिल्कुल चली जाऊँगी। तो इतने में ये जा रही होती है तो रास्ते में देखती है कि एक लड़की आई हुई है और उसकी माँ उसे दे लेने के लिए आई है। फिर देखती है कि एक छोटू नाम एक लड़का है जिसका नाम कुछ होगा, अभी आपको पता चलेगा स्टोरी में, लेकिन उसको सब छोटू छोटू कह के पुकार रहे हैं क्योंकि वो बहुत नाटा है, ठीक है। इसको देख के अच्छा नहीं लगता है। फिर ये आगे बढ़ती है तो देखती है कि एक लड़की उससे पूछ रही होती है कि ये क्या कुर्सी जो है तुम्हारी ये क्या है। तो इतने में उसकी माँ कहती है ऐसे सवाल नहीं करते हैं। तो इसको सुनीता को बहुत बुरा लगता है कि उसकी मतलब मैं भी तो एक आम लड़की हूँ ना, इतना अलग क्यों बिहेव किया जा रहा है। इतने में दुकान जाती होती है, दुकान में सीढ़ी लगी होती है। अब सीढ़ी में चढ़ना इंपॉर्टेंट होता है सामान लेने के लिए। तो वही जो छोटू होता है, जिसको छोटू छोटू बुलाया जाता है, उसका नाम अमित होता है, वो हेल्प कर देता है। तो ये मतलब ये कहती है कि अच्छा ठीक है, thank you help करने के लिए। इतने में दुकानदार जब इसको चीनी देता है तो उसकी गोद में रख देता है। तो इसको फिर दुकानदार का व्यवहार नहीं पसंद आता है कि मैं कोई अलग थोड़ी ना, मैं सामान पकड़ सकती हूँ तो तुम क्यों गोद में रख दे रहे हो। फिर ये दोनों लोग साथ में चल रहे होते हैं। इतने में ही आपस में बात करते हुए चलते हैं कि ऐसा क्या है कि लोग मुझे इतना अलग बिहेव करा रहे हैं, मैं तो शुरुआत से पहिया ये पहिया कुर्सी पे बैठती हूँ। तो अमित भी यही कहता है, अमित कहता है कि मैं भी तो ये सारे काम कर सकता हूँ, सारे काम आप तुम भी कर सकती हो, लेकिन फिर भी हम अलग हैं। तो यही स्टोरी का शीर्षक याद रखिएगा, पहिया कुर्सी, ठीक है। अब नेक्स्ट है हुदहुद। तो हुदहुद एक पक्षी होता है, अभी इस वीडियो के इस चैप्टर के अंत में ही उसके बारे में पूरी डिटेल दे रखी है कि क्या क्या खासियत होती है, जैसे ईवीएस में होता है ना, वैसे यहाँ पे भी पढ़ना है हमको। तो होता क्या है, एक सुलेनाम सुलेमान राजा होते हैं, बादशाह, आकाश में उड़ रहे होते हैं अपने उड़न खटोले में। इनको बहुत गर्मी लग रही होती है, तो आकाश में गिद्ध मिलते हैं। गिद्ध से कहते हैं कि क्या तुम थोड़ी छाया कर दोगे, मुझे आराम मिल जाए। गिद्ध मना कर देता है, कहते हैं यार मेरे गर्दन पे तो पंखा ही नहीं और हम कैसे छाया करेंगे। आगे जाके हुदहुद मिलता है, वही हुदहुद पक्षी मिलता है, वो छोटे होते हैं। तो उनसे जब मदद मांगते हैं तो वो कहते हैं कि वो सारे लोग मिल करके आपस में पंख फैलाते हैं और उनको छाया दे देते हैं। महाराज खुश हो जाते हैं। महाराज कहते हैं तुम्हारी जो इच्छा है बताओ, मैं दे मैं पूरी कर दूंगा। वो कहते हैं, हुदहुद कहता है कि मैं अपने साथ के लोगों से पूछ के बताऊंगा। तो कहते हैं कि मेरे सिर पे आ, कल वो मुकुट कर दीजिए सोने का, ये नहीं ये तो गिद्ध है, आ, सिर पे मुकुट कर दीजिए सोने का, इस टाइप में ये ये हुदहुद पक्षी होता है, ठीक है। तो जैसे सोने का मुकुट कर दिया जाता है, अब लोग उसको मार मार के वो सोना निकाल के बेचने लगते हैं। ये फिर जाते हैं, कहते हैं कि महाराज हमारा वंश ख़त्म हो रहा है, आप कुछ और कर दीजिए, वो सोना हटा दीजिए। तो ये क्या करते हैं, पंखों का बना हुआ कलगी उसका वरदान दे देते हैं। सुलेमान जो राजा बादशाह सुलेमान होते हैं, वो कहते हैं जाओ मैं मैं तुम्हें वरदान देता हूँ कि तुम्हारे सिर पर एक सुंदर पंखों की कलगी हो जाएगी। तब से इनके सिर पे पंखों की कलगी होने लगी। अब बताइए, वरदान से ये चीज़ होने लगी, लेकिन अब क्या ही है, स्टोरी है तो। अब यहाँ पे इनकी सारी विशेषता बताई गई, ये पक्षी कैसा होता है, कै-, कैसे देखने में होता है। देखिए बादामी रंग का होता है, काले सफ़ेद रंग होते हैं, ठीक है, ये चीज़ें याद रखनी है। सिर पे कलगी होती है और रंग बिरंगा काले काले होते हैं। और ये देखिए पूरी जो इनकी खासियत है ना वो इंपॉर्टेंट है। चोंच पतली लंबी और तीखी होती है, ठीक है। कीड़े मकोड़े खाते हैं। इनकी चोंच नाखून काटने वाली नहरनी से भी बहुत मिलती है, ठीक है, नाखून काटने वाली, शायद इसीलिए इन्हें हजामिन चिड़िया भी कहा जाता है। इनके नाम हजामिन चिड़िया एक याद रखना है, हजामिन चिड़िया कहा जाता है। उसको इंग्लिश में हुपहू चिड़िया कहा जाता है क्योंकि हुप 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 आवाज़ निकालते हैं ये, तो हुप who ऊ चिड़िया कहा जाता है। और अदरवाइज हुदहुद हिंदी में तो कहते ही हैं। इन्हें पदुबैया चिड़िया भी कहा जाता है, ठीक है। और उसके अलावा एक जो ये नाम था हजामिन चिड़िया, ये कहा जाता है, ठीक है। और ये अपने अंडे मतलब तीन से दस तक अंडे दे देती है और इनकी आवाज़ मीठी नहीं होती, इसीलिए इनको पाला नहीं जाता, ठीक है। सुंदर बहुत होते हैं लेकिन इनको पाला नहीं जाता। बस ये हो गया चैप्टर ख़त्म। चैप्टर का नाम था हुदहुद, तो हुदहुद चैप्टर। अब नेक्स्ट स्टोरी बहुत ही अच्छी सी है, मुफ्त ही मुफ्त। इसमें होता क्या है कि एक भीखू भाई होते हैं जिनका बहुत नारियल खाने का मन करता है। अब सोच करके इनके मुंह में पानी आ रहा होता है। इतने में ही अपनी वाइफ, मतलब पात्र के नाम इंपॉर्टेंट है, लाब लाबू बेन इनकी पत्नी का नाम होता है, उनसे कहते हैं कि मेरा नारियल खाने का मन हो रहा है। तो वो कहती है खाना है तो जाना है, मतलब घर से तो निकलना ही पड़ेगा। लेकिन एक दिक्कत होती है, भीखू भाई होते हैं बहुत कंजूस, उनका मतलब होता है कि हमको कम से कम में मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा है। इतने में कहते हैं आप बाज़ार जा कर के देख के आता हूँ कितने का चल रहा है। तो बाज़ार जाते हैं तो वहाँ पे पूछते हैं, पहले जहाँ पूछते हैं तो वहाँ बताते हैं कि दो रुपये का है। तो कहते हैं सही सही दाम लगा लो, मैं एक रुपये दूंगा, एक रुपये में देना है दो, वरना जाओ। तो कहते हैं कि आगे जाओ मंडी में मिल जाएगा तुमको। मंडी में ये जाते हैं, मंडी में इनको एक रुपये का मिल भी रहा होता है, लेकिन फिर ये कहते हैं कि इतनी दूर चल के आया हूँ और पचास पैसे का दोगे तो चलेगा। तो वो हाथ से छीन लेता है, कहता है कि ऐसा है एक रुपये, एक रुपये से न कम ना ज़्यादा। तो इतने में कहते हैं कि ऐसा है तुम बंदरगाह के पास जाओ, वहाँ तुमको पचास पैसे मिल जाएगा। बंदरगाह के पास जाते हैं तो वहाँ इनको, बंदरगाह के पास जब जाते हैं तो वहाँ इनको क्या मिलता है, पचास पैसे में मिल रहा होता है। लेकिन फिर कहते हैं कि मैं इतना दूर थक के आया हूँ, पच्चीस पैसे का दे दो भैया। तो वो भी मना कर देता है, कहता है कि अगर पच्चीस पैसे का ही लेना है तो तुम बाग में जाओ, बाग में तुमको जहाँ पे मतलब एक पेड़ लगे होते हैं वहाँ पे तुमको माली दे देगा। अब ये माली के पास जाते हैं तो माली कहता है कि नहीं, वो भी कहता है कि पच्चीस रुपये का है और ले लो। तो अब ये फिर कहते हैं कि इतना दूर मैं चल के आया हूँ, पच्चीस पैसे तो नहीं दूंगा, पच्चीस पैसे होगा सॉरी रुपये नहीं, ठीक है, पच्चीस पैसे तो नहीं दूंगा, आ, आ, आप फ्री में दे सकते हो तो आप दे दो मुझे। तो माली फिर गुस्सा आ जाता है, कहता है ऐसा है अगर तुमको फ्री में चाहिए ना तो पेड़ पे खुद ही चढ़ जाओ, खुद ही ले लो। अब भीखू भाई होते हैं पूरी तरीके से कंजूस, चढ़ जाते हैं पेड़ पे, <laughs> ठीक है, ये देखिए पेड़ पे चढ़ गए पूरी तरीके। अब ये चढ़ तो गए तो यहाँ ये पेड़ पर लटक जाते हैं। अब ये कहते हैं माली से कि मुझे नीचे उतारो, तो माली मना कर देता है, कहता है कि मैंने तुमसे लेने को कहा था, मेरा कुछ भी ऐसा नहीं था कि मैं तुम्हारी मदद करूँगा उतरने में। अभी चिल्ला रहे होते हैं, उतने में वहाँ से एक ऊँट वाला निकलता है। ऊँट वाला कहता है लाओ मदद कर ही देता हूँ। तो ऊँट वाला बस इनको टिकाने वाला होता है। वो कहते हैं, मतलब भीखू भाई ये भी कहते हैं कि हमको पेड़ की तरफ बस टिका दो, हम लटक गए। वह टिकाने वाला ही होता है कि ऊँट क्या करता है, घास खाने लगता है, घास खाने के चक्कर में आगे बढ़ जाता है, जिसकी वजह से ऊँट वाला भी इनके पैर पकड़ के लटक जाता है। फिर आते हैं घुड़सवार। घुड़सवार भी क्या करता है, इसमें दिखाया नहीं गया है, लेकिन घुड़सवार ये दिख, घोड़ा दिख रहा है ना, वो भी यही काम करता है। घुड़सवार भी तीन लोग लटक जाते हैं, एक के ऊपर एक के ऊपर एक, ऐसे लाइन से। तो पहला कहता है कि मैं सौ रुपये दूंगा, घुड़सवार कहता है मैं सौ रुपये दूंगा, भीखू भाई बस आप छोड़िएगा नहीं नारियल को। दूसरा कहता है मैं दो सौ दूंगा, आप छोड़िएगा नहीं नारियल को, वरना हम लोग गिर जाएंगे। अब भीखू भाई क्या कहते हैं, कहते हैं तीन सौ रुपये मिलेंगे मुझे, इतना खुश हो जाते हैं कि दोनों हाथ फैला देते हैं और फाइनली तीनों गिर जाते हैं। और तीनों जैसे ही गिरते हैं ऊपर से एक नारियल भी इनके ऊपर गिरता है और वो भी मिलता है इनको पूरा का पूरा फ्री में। तो फाइनली उनको मुफ्त ही मुफ्त चैप्टर का नाम है, उनको मुफ्त में ही मिल जाता है। अब यहाँ से सारे स्टोरी वाले आपके ख़त्म होते हैं। अब पोयम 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 के लिए मैं आपको शीर्षक का नाम दिखा दे रही हूँ, वो याद कर लीजिएगा और किसके बारे में है वो याद कर लीजिएगा। जो पहली पोयम है वो उस पोयम का नाम है मन के भोले भाले बादल। तो यहाँ पे आप ये लाइन देखिए, ये मेन लाइन है। अगर आपको ऐसी कोई लाइन दिखेगी, हाथी से सूंड उठाकर ऊँटों से कुबड़ वाले, परियों से पंख लगाए और आपस में टकराते रह के शेरों से मतवाले बादल, बादल आ ही रहा है। तो ये याद रखिएगा कि भोले भाले मन के भोले भाले बादल नाम है शीर्षक का। शीर्षक से ही क्वेश्चन आया, चार लाइन दे दी जाएगी, पूछा जाएगा इसका शीर्षक क्या है। नेक्स्ट पोयम है कोई लाके मुझे दे दो। तो इसमें भी ये देखिए खुद ही आ रहा है, कोई लाके मुझे दे दो, कुछ रंग भरे फूल, कुछ खट्टे मीठे फल, थोड़ी बांसुरी की धुन और थोड़ा जमुना का फल, कोई लाके मुझे दे दो। उसी में ही आ रहा है शीर्षक, तो ऐसा कुछ आएगा तो याद रखिएगा ये लाइन ही उसकी शीर्षक है। नेक्स्ट पोयम है कि किसने बटन, कौन पोयम का नाम है। तो अब इसकी मैं ट्रिक बता रही हूँ जिसमें बहुत क्वेश्चन पूछे गए होंगे, किसने बटन बटन हमारे कुतरे, किसने स्याही को बिखराया, घर में अनाज फहराया। तो इसका याद रखिएगा कौन होगा उस शीर्षक का नाम, जिसमें क्वेश्चन वर्ड बहुत आ रहे हों तो वो याद रखिएगा उस शीर्षक का नाम है कौन। अब नेक्स्ट पोएम जो है वो पढ़क्कू की सूझ, ये रामधारी सिंह दिनकर जी की है। और इसमें इसमें एक स्टोरी टाइप में बताया गया कि पढ़क्कू होते हैं जो तर्कशास्त्र पढ़ते होते हैं और उनको मतलब नई नई बातें गढ़ने का बहुत शौक होता है। तो एक दिन देखते हैं कि बैल जो है घूमता है बिना कोल्हू चलाए, कोल्हू में देखिए लिखा हुआ है कि वे रोज़ वे एक रोज़ वे बड़े फिक्र में समझ नहीं कुछ पाए, बैल घूमता है कोल्हू में कैसे बिना चलाए। कोई इसको चलाता नहीं है फिर भी वो घूमता रहता है। तो ये क्या जाते हैं मालिक से पूछते हैं कि ऐसा क्या है, तो कहते हैं कि इनके गर्दन में, इसके गर्दन में, बैल के गर्दन में मैंने घंटी बांध दी है और घंटी बजती रहती है, जैसे घंटी रुकती है मैं उसकी पूंछ पे धर देता हूँ, मारता हूँ, ठीक है, फिर ये चलने लगते हैं। तो पढ़क्कू कहते हैं कि अच्छा एक दिन सोचिए ऐसा हो कि बैल एक जगह खड़ा हो जाए, सिर्फ घंटे अपने सिर हिलाता रहे, घंटी हिलती रहे, तो आपको लगेगा कि कोल्हू चल रहा है, लेकिन ऐसा तो होगा नहीं। तो मालिक कहता है ऐसा है, ये जितना भी ज्ञान है तुम कहीं और जाके फैलाओ, ऐसा यहाँ नहीं होने वाला है। बस यही स्टोरी है, ठीक है। तो रामधारी सिंह दिनकर जी की है पढ़क्कू का ज्ञान की सूझ चैप्टर का।